15 अगस्त के गुरुकुल प्रेप डेली पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। अपडेट एक महत्वपूर्ण दिन। स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त। भारत गुरुवार 15 अगस्त 2024 को अपना 78वां स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए तैयार है, जो देश के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है। यह दिन स्वतंत्रता के लिए लंबे संघर्ष के बाद 15 अगस्त उन्नीस को ब्रिटिश औपनिवेशिक शासन से भारत की मुक्ति का जश्न मनाता है। स्वतंत्रता दिवस अनगिनत स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा किए गए बलिदानों की मार्मिक याद दिलाता है, जिन्होंने देश की स्वतंत्रता के लिए अथक संघर्ष किया। इस दिन का पहला आधिकारिक उत्सव 1948 में हुआ, जो भारत के लिए एक नए युग की शुरुआत का संकेत था। इस वर्ष के स्वतंत्रता दिवस समारोह का विषय विकसित भारत है। अपडेट दो, समझौता। प्रसार भारती ने cricket को बढ़ावा देने के लिए ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर किए। बिग cricket लीग बीसीएल एक फ्रेंचाइजी आधारित टू जीरो इवेंट जो इच्छुक स्थानीय खिलाड़ियों को अपने cricket नायकों के साथ खेलने का मौका प्रदान करेगा, ने राष्ट्रीय प्रसारक प्रसार भारती के साथ एक दीर्घकालिक सौदे में हाथ मिलाया है। बीसीएल का उद्घाटन संस्करण इस साल सितंबर में लखनऊ में आयोजित किया जाएगा। बीसीएल का देश भर में डीडी स्पोर्ट्स पर सीधा प्रसारण किया जाएगा और प्रसार भारती अपने नेटवर्क पर लीग का प्रचार भी करेगा। बिग cricket लीग के पहले सीजन का 30 से ज्यादा देशों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रसारण किया जाएगा। इसमें छह टीमें होंगी, जिनमें Awadh Lions, Northern Challengers, Rajasthan Kings, Mumbai Marine, Southern Spartans और बंगाल राइनोज शामिल हैं। अपडेट तीन, समझौता। Amazon India और Gentari ने ईवी डिलीवरी बेड़े के विस्तार के लिए साझेदारी की। Amazon India और Gentari ने स्थानीय स्तर पर अमेजन के last mile electric fleet programme का समर्थन करने के लिए एक रणनीतिक बेड़े प्रबंधन साझेदारी की घोषणा की, जो डिलीवरी के लिए अधिक तीन व्हीलर ईवी तक डिलीवरी सेवा भागीदारों डीएसपी की पहुंच प्रदान करता है। यह साझेदारी ऐसे समय में हुई है जब ई कॉमर्स फर्म का लक्ष्य भारत के 400 से अधिक शहरों में अपने ईवी अपनाने को बढ़ाना है। Amazon India ने पिछले साल 7,200 से अधिक इलेक्ट्रिक वाहनों को तैनात किया है और 2025 तक भारत में 10,000 इलेक्ट्रिक वाहनों को शामिल करने का लक्ष्य है।
Gentari green mobility India vehicle leasing और चार्जिंग पॉइंट सीपी सहित इलेक्ट्रिक मोबिलिटी समाधान प्रदान करता है। अपडेट चार पुरस्कार। Atkinson और Athapaththu को जुलाई 2024 के लिए ICC players of the month का ताज पहनाया गया। श्रीलंका महिला टीम की कप्तान चमारी अटापट्टू और इंग्लैंड के तेज गेंदबाज गस Atkinson जुलाई 2024 के लिए क्रमशः महिला और पुरुष श्रेणियों में ICC player of the month रहे हैं। चमारी ऑस्ट्रेलिया की एशले गार्डनर और वेस्टइंडीज की हेले मैथ्यूज के बाद तीन अलग अलग मौकों पर महिला प्लेयर ऑफ द मंथ का सम्मान जीतने वाली केवल तीसरी खिलाड़ी बन गई हैं। Atkinson ने स्कॉटलैंड के चार्ली कैसेल और भारत के वाशिंगटन सुंदर की चुनौतियों को पार करते हुए सम्मान का दावा किया और जुलाई 2023 में क्रिस वोक्स के जीतने के बाद इंग्लैंड से ICC men's player of the month पुरस्कार के पहले विजेता बने। अपडेट पाँच, BANKING. PNB ने दृष्टिबाधित ग्राहकों के लिए विशेष Braille debit card लॉन्च किया। पंजाब नेशनल बैंक PNB ने PNB अंतः दृष्टि Braille debit card लॉन्च किया है, जो विशेष रूप से दृष्टिबाधित ग्राहकों के लिए डिजाइन किया गया एक नया debit card है। यह संपर्क रहित NCMC national common mobility card debit card RuPay network पर उपलब्ध है। PNB में बचत या चालू खातों वाले दृष्टिबाधित व्यक्ति किसी भी नज़दीकी PNB शाखा से इस debit card को प्राप्त करने के पात्र हैं। एटीएम की सीमा नकद निकासी प्रतिदिन पच्चीस हजार रुपये है और पॉस और इकॉम सीमा संयुक्त प्रतिदिन साठ हजार रुपये है। Braille नेत्रहीन व्यक्तियों के लिए स्पर्श पढ़ने और लिखने की एक प्रणाली है जिसमें उभरे हुए बिंदु वर्णमाला के अक्षरों को निरूपित करते हैं। अपडेट छह अंतर्राष्ट्रीय। तुर्की में खोजा गया प्राचीन सौर कैलेंडर। एडिनबर्ग विश्वविद्यालय के एक शोधकर्ता ने दक्षिणी तुर्की के एक प्राचीन स्थल गोबेकली टेप में सबसे शुरुआती चंद्रसौर कैलेंडर की खोज की है, जो कभी मंदिर जैसे बाड़ों का एक परिसर था। The New York times के अनुसार एडिनबर्ग विश्वविद्यालय के एक वैज्ञानिक मार्टिन स्वेटमैन ने पिछले महीने प्रकाशित शोध में अपने निष्कर्षों की घोषणा की। स्वेटमैन के अनुसार कैलेंडर पर वी आकार के निशान एक महत्वपूर्ण खगोलीय घटना का दस्तावेज हैं। लगभग तेरह हजार साल पहले एक धूमकेतु प्रभाव, जिसका पृथ्वी पर गहरा प्रभाव पड़ा, प्रभावी रूप से प्राचीन स्तंभ को एक प्रकार का स्मारक बना दिया। अपडेट सात विविध।
प्राचीन महाराष्ट्र शैलकला संरक्षित स्मारक घोषित। महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र प्राचीन स्मारक और पुरातत्व स्थल और अवशेष अधिनियम 1960 के तहत रत्नागिरी में जियोग्लिफ्स और पेट्रोग्लिफ्स को संरक्षित स्मारक घोषित किया है। संस्कृति विभाग की एक अधिसूचना के अनुसार रत्नागिरी के देउद में पेट्रोग्लिफ्स का समूह मध्यपाषाण युग लगभग 20,000 से 10,000 साल पहले का है। जियोग्लिफ्स और पेट्रोग्लिफ्स विभिन्न प्रकार के प्राचीन कला रूप हैं। इनमें पृथ्वी की सतह या चट्टान की सतहों पर छवियों या डिजाइनों का निर्माण शामिल है। अपडेट आठ, निधन। Pokémon voice actor Rachael Lillis का निधन। Rachael Lillis एक प्रमुख voice actor जिसे प्रसिद्ध Pokémon फ्रेंचाइजी में मिस्टी और जेसी के रूप में उनकी भूमिकाओं के लिए जाना जाता है, का 46 वर्ष की आयु में निधन हो गया। उनकी मृत्यु स्तन कैंसर के साथ एक साहसी लड़ाई के बाद हुई जो इसी वर्ष मई में शुरू हुई थी। एनीमे और वीडियो गेम की दुनिया में लिलिस के योगदान ने एक अमिट छाप छोड़ी है और उनके निधन से प्रशंसकों और सहकर्मियों में शोक और श्रद्धांजलि की लहर दौड़ गई है। Rachael Lillis ने 1990 के दशक में अपने वॉइस एक्टिंग करियर की शुरुआत की, जल्दी ही एनिमेशन उद्योग में उनकी एक पहचान बन गई। अपडेट नौ रैंक और report. जून 2024 में भारत की औद्योगिक उत्पादन वृद्धि घटकर 4.2 परसेंट हुई। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय मोएसपीआई द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों से पता चलता है कि भारत में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आईआईपी जून में सालाना आधार पर 4.2 प्रतिशत बढ़ा, जबकि मई में यह 6.2 प्रतिशत था। सरकार ने एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि औद्योगिक उत्पादन सूचकांक आईआईपी के संदर्भ में मापी गई औद्योगिक उत्पादन वृद्धि जून 2023 में 4.0 प्रतिशत बढ़ी थी। इससे पहले आईआईपी का उच्च स्तर अक्टूबर 2023 में 11.9 प्रतिशत दर्ज किया गया था, जो नवंबर में धीमा होकर 2.5 प्रतिशत, दिसंबर में चार दो प्रतिशत और जनवरी 2024 में 4.1 प्रतिशत हो गया। अपडेट 10 योजनाएं और समितियां। भारतीय रेलवे और NCRTC ने One India-One Ticket पहल शुरू की। भारतीय रेलवे और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम NCRTC ने यात्रियों के लिए यात्रा अनुभव को बढ़ाने के लिए डिजाइन की गई एक नई पहल One India-One Ticket की घोषणा की है।
एक बयान के अनुसार इस पहल का उद्देश्य भारतीय रेलवे और नमो भारत ट्रेनों के बीच बुकिंग और यात्रा सेवाओं को एकीकृत करके यात्रा को सुव्यवस्थित करना है। इस पहल के तहत आईआरसीटीसी ट्रेन ई टिकट बुक करने वाले यात्री अब एक बुकिंग में आठ यात्रियों के लिए नमो भारत ट्रेन टिकट शामिल कर सकते हैं। वर्तमान रेल आरक्षण व्यवस्था के अंतर्गत नमो भारत के टिकट भी 120 दिन पहले से बुक किए जा सकते हैं।